पूप यहलों वेलकम टू रोड़ा क्लासिस विशली यूटूब चैनल आप सभी को पते हैं इसमारा कुस्ट्ट ओफ दे आ रहा है बेंकिंग मेंस के लिए तूसी में एक किस्ट्ट्ट हमने एड़ किये टाइमेंड वर्क का उसमें क्या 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 कुस्ट्ट पढ़ते हैं The total number of men, women and children in a factory. क्या कोई फैक्टरी है? ठीक है. फैक्टरी में men, women, children. Men, women, children की जो उनकी संख्या है वो कितनी है? 24 है. कितनी है? 24. If they earn, okay. वो तोटल कितनी गेन कर रहे है? 3,330 रुपे. वो कितनी गेन कर रहे है? 3,330 रुपे. If the sum of wages of men, women and children are ratio 21, 10, 6. मतलब क्या कह रहे है? मतलब कह रहे है, sum of wages का ratio क्या है? 21 ratio 10, 10 ratio 6. एक ratio दे रहे हैं, wages का. Wages का ratio हम लिख लेते हैं. 21 ratio 10, ratio 6. ठीक है? And the wages of men, a man, a woman and a children. देखो. यहां पे उसने टोटल का है. यहां पे क्या क्या? उसने? एक man, एक औरत और एक children का कितना बही? एक man, a man, single man, man का लिख लेते हैं, woman का लिख लेते हैं, children का लिख लेते हैं. ओक यहां दे रहे हैं, 7 ratio 5, ratio 2, ठीक है? उसने यह कहा बही? ठीक है? अब देखो. अब question में करना क्या है? उसने बोला, then how much does a woman earn in a day? मतलब एक इस्तरी एक दिन में कितने रपेक कमाती हैं? तो भाई देखो, हमने क्या करने पहले? number of person है, इसमें कितने महन हैं, कितने वीमेन हैं, कितने चल रहाएं हैं, यह निकालना होगा? ठीक है? यहां पे wages है, और यहां पे क्या है? यहां पे total है, यहां पे एक आदमी की है, तो भाई देखो, क्या करेंगे अब? क्या करेंगे? हमने क्या कहा है, एक आदमी के लिए, एक एच परसन, एक ही, मतलब एक ही man, एक ही औरत, एक ही चल रहाएं हैं, जो दूसरा ratio दिया थो हमें, वो क्या था? कमबाइन, सभी के लिए, भी man total कितना कमा रहे हैं, 21, women total कितना कमा रहे हैं, 15 I think, और children कितना कमा रहे हैं, ratio था, 6, sorry, यह क्या था? 10, यहां पे क्या था? 6, तो देखो, अब देखो, यहां पे single man है, यहां पे क्या है? पूरे के, पूरे की wages देर की है, तो भाई, total percent पता लग जाएंगे, अगर 21 को 7 से बाग देंगे, कितना आजाएगा, 3X, ठीक है, 5 को 10 से बाग देंगे, कितना आजाएगा, 2X, ठीक है, 2 को 3, 6 से बाग देंगे, कितना आजाएगा, 3X, तो total number of person आगई, क्या आजाएगा, 24, तो 8X की value कितनी आगी हमारी, 24, एक्स की value कितनी आगी ह अगर हमारे पास तीन आ गई तो यहां पर कितने नमब्रों परसन हमने निकाल लिए तो टोटल मैन कितने है नौ टोटल मैन कितने है नौ टीन की वैली लिख देंगे नौ टोटल वीमेन कितनी अच्छा है और टोटल चिल्टरन कितने है नौ अगर हमने एक्स की वैली इसकेश तो यहां से हमने x की value solve का लिए क्योंकि total number of person कितने दिए हमें 24 दिए हैं इसी तरह से अब उसने क्या कहा था total number of sorry total जो wages तो किस ratio में है total wages उसमें किस ratio में थी 21 10 6 मतलब 21 10 6 इसकी value उसने कितने दिए है 3330 अगर मैं इनको plus करूं तो 37 हो गया 37 की value कितने दिए हमें 3330 37 को 9 से गुना करेंगे तो 333 होता है x की value कितने आगी 90 तो हमारे पास x की value 90 आगी तो इस तरह कितना कमारी है 10x 10x को 90 से multiply करें कितना आदेगा 90 900 आगया अगर 6 इस तरह कितना कमारी है नो एक female कितना कमाएगी 900 बटा 6 तो एक answer कितना आएगा 150 तो अपना answer कितना आगया 150 तो एक इस तरह कितने रुपे कमारी है 150 कमारी है daily wages में ठीक है इस तरह से इस question को solve करने में दुबारा बदा देता हूं थोड़ा typical question है यहां पर देखो जो यह ratio दे रहा है उसने क्या है wages का भी इतने इतने ratio में पैसे कमारी है ठीक है और जो नीचले वाला ratio है जो second ratio दिया हुए क्या है एक आदमी एक दिन में 7 रुपे कमार है में टू से साथ एक्स यहां पर फीमेल पांच एक्स और एक चिल्डरन कितने कमारा है दो दो एक्स अगर हम single day को पूरे से डिवाइड कर देंगे single day को पूरे से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएंगे number of candidates आ जाएंगे number of male आ गए number of female number of children तो यहां से कित में पुट करके हमारे पास female के candidate कितने आगे 6 आगे इसी तरह आगे क्या कर रखता है उसने जो रेशो था 21, 10, 6 वेजिस का रेशो था टोटल वेजिस कितनी उनकी तीन है 330 रुपे एक X की value निकालने कितना आजेगा 90 बट फीमेल को कितना मिलना है 10 10 से multiply करें कितना आजेगा कितने कितने हैं कितना सब्सैने कितने के ता आगिया का इसलोफ तरह